Hi students, I am RANSH AGARWAL GUPTA. Welcome to my study channel Hinduja Brothers. आप सबको अपने इस चैनल हिंदुजा ब्रदर्स पे स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास एट मैथ्स R.S. AGARWAL का सॉल्यूशन देखेंगे लो, ठीक है ना। क्लास एट में जो R.S. AGARWAL का चैप्टर जो सेवन है उसको हम लोग देखेंगे लो। चैप्टर सेवन बोलेगा सर क्यों ये आप लीनियर चैप्टर सेवन से ही क्यों शुरू कर रहे हैं? चैप्टर सेवन का आपका नाम है linear, linear equation, linear equation. मेरे चैप्टर का नाम क्या है? लीनियर इक्वेशन। इसी से हम लोग शुरू करेंगे लो। वो इसलिए कि आपका क्लास एट का जितना भी चैप्टर्स दिया हुआ है सब इसी के बेस पे है। बोलेगा सर एक एग्जांपल दे दीजिए। जैसे कि आपका चैप्टर वन है उसमें दिया रहेगा the sum of two numbers is thirteen, if one number is six then find the other. तो आप उसमें क्या कीजिएगा, let the other number be x. तो इस तरह बनाइएगा तो क्या मतलब एक इक्वेशन के फॉर्म करके बनाइएगा। तो इसलिए हम सबसे पहले लीनियर इक्वेशन को ही शुरू करेंगे। क्लास सेवेंथ में भी हमने लीनियर इक्वेशन को शुरू किया था, यहाँ पर भी लीनियर इक्वेशन को शुरू करेंगे, कोई दिक्कत नहीं ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये लीनियर इक्वेशन का मतलब होता क्या है? लीनियर इक्वेशन का मतलब होता है जिसमें जीरो मतलब इक्वल टू का साइन लगा हो, यही ना। सिंपली मतलब होता है द सिंपली मतलब of linear equation is equal to with zero, मतलब इक्वल टू के साथ जीरो लगा हो। तो बोल सकते हैं an equation, an, an equation which has, which has, which has, which has the form ax plus b is equal to 0. An equation which has the form ax plus b is equal to 0 is called, is called linear equation. Is called linear equation. मतलब कोई भी equation ax plus b is equal to zero के फॉर्म में है तो मेरा लीनियर इक्वेशन होगा। देखिए यहाँ पे जो a होता है वो कांस्टेंट होता है, क्या होता है? कांस्टेंट। और जो b होता है वो भी कांस्टेंट होता है। बोलेगा मास्टर और ये जीरो होता है ये भी कांस्टेंट होता है। बोलेगा मास्टर कांस्टेंट का मतलब क्या होता है? कांस्टेंट का मतलब होता है which value does not change, जिसका वैल्यू कभी चेंज ना हो वो मेरा कांस्टेंट होता है। जैसे कि वन है, टू है, थ्री है, जीरो है, माइनस वन है। मतलब क्या कि अगर यहाँ पे अगर जे माइनस वन किसी के पास रुपीज है तो अमेरिका में भी चला जाएगा तो माइनस वन रुपीज ही रहेगा, which value does not change, ठीक है ना। एक यहाँ पे है तो अमेरिका में भी जाएँगे तो उसको एक के पढ़ेंगे, समझ में आ गया ना। और x क्या होता है? वेरिएबल होता है। X क्या होता है? वेरिएबल।
मतलब whose value is always vary, मतलब इसका वैल्यू क्या होगा, वेरी करेगा, ठीक है ना। I think you have no problem. Clear हो गया, आगे बढ़े। इसको एक बार समराइज्ड करते हैं, इसको एक बार हम समराइज्ड करते हैं तो इसमें हम ये देखते हैं कि सबसे पहले ये आपका मैथ्स का पार्ट होता है, R.S. Agarwal क्लास 8, ये आपका मैथ्स का सॉल्यूशन करा रहे हैं। तो सबसे पहले मैथ्स का बात करें तो मैथ्स होता क्या है, सिंपल मतलब कैलकुलेशन। और इसको if you defined a large scale then you defined mathematics is a language of get, sorry, mathematics is a language of God that has created and composed the universe. If we take some example such as my mobile number is nine one two three four three nine nine three three, अगर आप इस पर कॉल कीजिएगा nine one two three four three nine nine three three पे तो ये रंश AGARWAL GUPTA के पास आएगा। वहीं आप nine one two three four three nine nine three two कर दीजिएगा तो किसी गधावा के पास चला जाएगा, ठीक है ना, किसी देवी के पास चला जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, जब मतलब हम नंबर चेंज कर रहे हैं तो प्लेस भी चेंज हो जा रहा है, आदमी भी चेंज हो जा रहा है, बात करने वाला भी चेंज हो जा रहा है या हो जा रही है। तो ये मैथमेटिक्स का ही गेम है। So it is called language of God. Clear हुआ कि नहीं हुआ? इसमें आपका चैप्टर 8 शुरू किए हुए हैं, उसमें आपका जो चैप्टर 8 का हम सॉरी क्लास 8 का चैप्टर 7 शुरू किया, linear equation, why we begins with it you know. An equation, linear equation का सिंपली मतलब होता है an equation which has the form a x plus b equal to zero is called linear equation. कोई भी इक्वेशन अगर ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में है और उसके साथ जीरो लगा हुआ है तो आपका लीनियर इक्वेशन होगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हो गया ना, समझ में आ गया। चलिए आगे अगर इसका हम बात करते हैं, आ, यहाँ पे ए क्या है कांस्टेंट है, बी क्या है कांस्टेंट है, जीरो क्या है कांस्टेंट है और एक्स क्या है वेरिएबल है। समझ में आ गया ना। तो एक, एक suppose we take some examples और two x plus three equal to six, तो आपका क्लास 8 में पूछता है एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले वेरिएबल को एक जगह कर देते हैं, कांस्टेंट को एक जगह कर देते हैं। तो अभी न पढ़ाए हैं, 6 भी कांस्टेंट है, 3 भी कांस्टेंट है, तो 6 माइनस थ्री इक्वल टू 3। तो बोलिएगा मास्टर 2 भी तो कांस्टेंट है, because 2 is with variable x, so 2 is also variable. But, but if we find the value of simply x, then this is in the form x is equal to 3 by 2. अगर यहाँ पे डिवाइड रहेगा तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, सॉरी इधर मल्टीप्लाई इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़े।
ओके, तो यहाँ तो समझ में आ गया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका क्लास एट का चैप्टर सेवन, चैप्टर सेवन का हम लोग एक्सरसाइज आज सेवन ए को देखेंगे लो, ठीक है ना। एक्सरसाइज सेवन ए, एक बात बोले, ये बहुत ज़्यादा इधर उधर हो गया, हम इसको एक बार समराइज कर दे रहे हैं जब हम आपको पढ़ाए क्या है, ठीक है ना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। सबसे पहले ये मैथ्स का आपका पार्ट होता है, तो मैथ्स का मतलब होता है कैलकुलेशन, ठीक है ना। Simply meaning of maths is calculation. और if you want to define a great level then you define mathematics is a language of God that has created and composed the universe. अगर हम फादर ऑफ मैथमेटिक्स का बात करते हैं तो Aryabhata, because he is the founder of zero, in he belongs to Bihar, वो बिहार से बिलोंग्स करते हैं, and Bihar is a state in India. So in India level you know father of mathematics is Aryabhata. But if your question ask who is the father of mathematics in world level, तो आर्किमिडीज बोल दीजिएगा। बोलेगा मास्टर क्यों, तो क्योंकि आर्किमिडीज, फिर आर्किमिडीज का मैथ्स में एक बहुत बड़ा रोल है, फिजिक्स में एक बहुत बड़ा रोल्स है। So he is called father of mathematics. Clear हुआ कि नहीं हुआ? वर्ल्ड लेवल पूछेगा तो कौन हो जाएगा? आर्किमिडीज। इंडिया पे पूछेगा तो Aryabhata. Why? Because he is the founder of zero and he belongs to Bihar. अगर कोई पूछेगा when we celebrate maths day, तो 22 दिसंबर। क्लियर हो गया? मैथ्स डे कब सेलिब्रेट करते हैं? 22 दिसंबर को। तो चलिए, आ, उसके बाद हम आपका चैप्टर शुरू किए थे, चैप्टर 7 से शुरू किए थे, लीनियर इक्वेशन। लीनियर इक्वेशन का मतलब होता है जिसमें इक्वल टू लगा हो, समझ में आ गया ना। अगर if you want to define it an equation which has the form a x plus b equal to zero, मतलब जो ए एक्स प्लस बी के फॉर्म का हो वो लीनियर इक्वेशन होगा। You also called it linear equation in one variable because it contains only one variable, that is x, and b is constant, 0 is constant, a is constant. बोलेगा मास्टर भाई ए बी भाई क्या होता है, ए कांस्टेंट है, बी कांस्टेंट है, जीरो का कांस्टेंट का मतलब होता है जिसका वैल्यू चेंज नहीं होता है, जैसे 1 2 3 सब नंबर्स क्या होता है, कांस्टेंट होता है। और एक्स वाई जेड क्या होता है, ये आपका वेरिएबल्स होता है which value vary at place to place, situation to situation. तो उसके बाद हम कुछ एग्जाम्पल्स लिए थे, और two x plus three equal to six, it is in linear equation because it contains variable and equal to sign. समझ में आ गया ना, इसको हम वेरी, क्या बोलते हैं, लीनियर इक्वेशन क्यों बोल रहे हैं।
नेक्स्ट है आपका एक इस एग्जाम में आपका ये पूछता है find the value of x. तो एक्स के लिए हम सबसे पहले टू एक्स को इधर रख दिए, वेरिएबल को, वेरिएबल को हमेशा एल एच एस में रखिएगा और कांस्टेंट को हमेशा कोशिश कीजिएगा आर एच एस में रखने का। तो सिक्स माइनस थ्री प्लस का ट्रांसपोज माइनस हो गया, two x equal to three, x equal to इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? मजा आया ना? ओके चलिए हम एक्सरसाइज सेवन ए का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। मेरे पास तो बुक आ, मेरे पास तो बुक नहीं है, आ, लेकिन आ, उसका पीडीएफ रखे हुए हैं। पीडीएफ बोले तो आ, क्या बोलते हैं, मोबाइल से क्वेश्चन निकाले हुए हैं। फर्स्ट नंबर जो मेरा क्वेश्चन है, eight x plus three equal to twenty seven plus two x, twenty seven plus two x, find the value of x. यही मेरा क्वेश्चन पूछ रहा है। ये first number R S Agarwal exercise seven A का फर्स्ट नंबर है। तो ये एट एक्स हो गया, आप जानते हैं ये भी वेरिएबल ए भी वेरिएबल है, तो वेरिएबल को इधर ला दीजिए। अब प्लस का ट्रांसपोज क्या हो गया, माइनस हो गया। और ये ट्वेंटी सेवन, ये प्लस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। It means eight x minus two x equal to six x, twenty seven minus three equal to twenty four, x equal to twenty four, इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। It means x equal to मेरा फोर आंसर हो गया। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया ना, गुड, बहुत अच्छे। अरे पढ़ा कौन रहा है, रंस बाबू पढ़ाए और किसी को समझ में ना आए, ये हो नहीं सकता है। चलिए सेकंड नंबर अगर इसका क्वेश्चन की बात करें, एक्सरसाइज सेवन ए का सेकंड नंबर क्वेश्चन का बात करें, क्वेश्चन है आपका five x plus seven equal to two x minus eight, two x minus eight. A variable है, ए वेरिएबल है, तो वेरिएबल को एक जगह कर दीजिए। तो फाइव एक्स प्लस इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। Five x minus two x equal to minus eight, ये जैसे है वैसे ही रहेगा, ठीक है ना। इसको छेड़छाड़ कीजिएगा तो चप्पल भी पड़ेगा, तो इसलिए जैसे है वैसे ही रहेगा। और ए प्लस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हो गया ना। चलिए five x minus two x equal to three x, minus eight minus seven, minus minus plus, और साइन किसका रहता है, माइनस का ना रहता है, minus fifteen. It means x equal to minus fifteen by, और इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। It means minus five, x equal to minus five. This is your pompous answer. I think you have no problem. Clear हुआ कि नहीं हुआ? चलिए क्वेश्चन नंबर टू भी देख ली, देख लिए लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो मेरा पूछ रहा है टू जेड टू जेड लिखे हैं, ठीक है ना, two z minus one equal to fourteen minus z. तो मास्टर ये क्या है, जेड क्या है, वेरिएबल है भाई, कोई दिक्कत है का नहीं। अच्छा ये टू जेड को ऐसे ही रहने दीजिए और ये माइनस इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। Two z plus z equal to a fourteen ऐसे ही रहेगा, ये प्लस माइनस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। Two z plus z equal to three z equal to fourteen plus one equal to fifteen, z equal to fifteen by three, it means z equal to five. This is your answer. समझ में आया कि नहीं आया? आ गया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरा four number question exercise seven A का मेरा फोर नंबर जो क्वेश्चन है, nine x plus five, nine x plus five equal to four x minus x minus two plus eight, ये मेरा क्वेश्चन है, ठीक है ना। देखने से बहुत क्या लग रहा है, बड़ा लग रहा है। अब भाई हम लोग एट क्लास में आलो तो बड़ा तो थोड़ा लगबे करेगा। चलिए तो ये nine x plus five equal to four x minus eight plus eight, कोई दिक्कत है का नहीं, और ये माइनस प्लस कैंसिल नहीं हो जाएगा। It means nine x plus five equal to four x. Clear हुआ कि नहीं हुआ? ये nine x plus four x इधर जाएगा तो क्या जाएगा, माइनस फोर एक्स, प्लस उधर भेज दीजिए तो माइनस फाइव। क्लियर हो गया ना। चलिए it means, it means, it means nine x minus four x equal to minus five, nine x minus four x equal to five x equal to minus five, x equal to minus five by five, it means x equal to minus one. Clear हो गया। तो this is your fabulous answer, curious answer. I think you have no problem. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे लो। आज का ये फाइव नंबर क्वेश्चन होगा। फाइव नंबर मेरा क्वेश्चन बोल रहा है seven y by five, seven y by five equal to y minus four. This is your question and you have to find the value of y. कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे फाइंड कर लेंगे लोग कि नहीं। चलिए तो ये जो सेवन वाई बाई फाइव है और ये वाई माइनस फोर, इससे नीचे कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे वन लिख सकते हैं का, बोलिए ना। जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान तो होता ही है ना। क्या हम जैसे गरीबों का साथ कौन देता है? भगवान देते हैं। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। ये सेवन वाई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका इससे होगा और इसका इससे होगा। Seven y into one equal to five y minus four. Clear हो गया? सेवन वाई में वन से मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन वाई आ जाएगा, this is five y minus twenty. अभी ना बोले हैं जब वेरिएबल को एक जगह रखिए, चलिए रख दीजिए। Seven y minus five y plus का ट्रांसपोज माइनस हो गया और this is minus twenty. Seven y minus five y equal to two y, two y equal to minus twenty, तो y equal to minus twenty by two, it means minus ten, तो वाई इक्वल टू कितना आ गया? माइनस टेन आ गया। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? समझ में आ गया ना? चलिए ठीक है, अच्छी बात है जी, मेरा पढ़ाया हुआ आप सबका फीडबैक अच्छा आता है और इसी तरह आप लोग मेरा सपोर्ट कीजिए लोग, और हम इससे भी अच्छा कंटेंट लेकर आएंगे, ठीक है ना। बस आप लोगों का केवल सपोर्ट चाहिए। अगर वीडियो बहुत अच्छा लगा हो, अगर ऐसा लगे जो हाँ इसमें हम आप लोग को फ्रूटफुल मतलब तरीका से आपको पढ़ाए हुए हैं और अच्छा से समझाए हुए हैं, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। हाँ, अगर आपको लगे ऐसा जो नहीं ये टाइम वेस्ट हुआ है तो आप लोग डिसलाइक कर दीजिएगा लोग, ठीक है ना। Okay, bye bye, see you all, bye.